हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। आज की अपडेट है AAI की तरफ से, एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया। यहाँ पे डायरेक्ट सिलेक्शन रहेगा और काफी अच्छी अपडेट है। वीडियो को एंड तक देखना अगर आप एलिजिबल हो। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। डिस्कस करेंगे सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डिटेल में क्वालिफिकेशन वगैरह क्या मांगा हुआ है। वैसे अगर पहली बार विजिट कर रहे हो इस चैनल पे, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर देना अगर आप कोई भी अपडेट मिस नहीं करना चाहते हो, क्योंकि इस चैनल पर हम सिर्फ और सिर्फ फ्रेशर्स के लिए ही अपडेट्स लेकर आते हैं। तो अगर फ्रेशर हो, ये चैनल बिल्कुल आपके लिए है। सो, जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे अपडेट सच में बहुत अच्छी है क्योंकि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कुछ इस तरीके से दिया है। अगर आपने civil, electrical, electronics, computer science, mechanical इन ब्रांचेस से अपना ग्रेजुएशन यानी कि बी बीटेक कंप्लीट कर लिया है, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने civil, electrical, electronics, computer science इन ब्रांचेस से डिप्लोमा कंप्लीट किया है तब भी आप यहाँ पे एलिजिबल हो। और यहाँ पे civil, electrical, electronics, computer science, mechanical, automobile इन ब्रांचेस से डिप्लोमा किया है तब भी आप एलिजिबल हो। और साथ ही साथ आईटीआई वालों के लिए भी इन्होंने थोड़ी जगह रखी हुई है और वो भी एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, यहाँ पे जो है काफी ब्रांचेस नहीं दी है और साथ में एनी ग्रेजुएट भी नहीं दिया हुआ है, तो आप में से काफी सारे एलिजिबल नहीं होंगे। आप वीडियो नो डाउट छोड़ सकते हो, लेकिन जो एलिजिबल है उनके लिए गुड न्यूज है कि भाई डायरेक्ट सिलेक्शन आपका हो जाएगा, कोई इंटरव्यू एग्जाम कुछ भी नहीं है। क्योंकि ये अप्रेंटिसशिप है तो आपको यहाँ पे जो है ज्यादा हर्डल्स नहीं आएंगी। हाँ, अप्रेंटिसशिप है तो काफी अप्रेंटिसशिप में सैलरी कम होती है, लेकिन यहाँ पे सैलरी भी कम नहीं है। 15,000 पर मंथ आपको मिल जाएंगे अगर आपका सिलेक्शन होता है, जो कि बहुत अच्छा है। आपके बस एकेडमिक्स के मार्क्स अच्छे हैं ना, तो आपका सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा। अगर आप यहाँ पे मैकेनिकल फील्ड से बिलोंग करते हो ना, तो हमने वेल अकेडमी पे GATE Mechanical का पूरा कोर्स लॉन्च किया है, जो कि बहुत अफोर्डेबल रेट में है, यानी कि 999 में पूरा कोर्स आपको मिल जाएगा। सारे कोर्स सब्जेक्ट के Video Lectures, E-books and साथ ही साथ हमने यहाँ पे मॉक टेस्ट भी प्रोवाइड की है। अब ये सारी चीजें सिर्फ 999 में आपको मिल रही है पूरे एक साल के लिए, मतलब 2023, 24 एंड बीच में जो भी आपकी PSUs की एग्जाम आएगी वो भी कवर हो जाएगी। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, चेक करना मत भूलना। सो नाउ आगे बढ़ते हैं। इसमें लास्ट डेट फोर्थ दिसंबर है, आराम से अप्लाई करना है, लेकिन यहाँ पे कोई फीस नहीं है तो आप अभी भी अप्लाई कर सकते हो। और हाँ, लोकेशन दिए हुए हैं, लोकेशन जो है जो भी एयरपोर्ट्स है जैसे कि पटना, भुवनेश्वर, रांची, रायपुर, फिर यहाँ पे पोर्ट ब्लेयर है, फिर झारसुगड़ा है, देवघर है, कटिहार है, कोच बिहार है, ये सारे जो है काफ़ी सारे एयरपोर्ट्स इन्होंने कंसिडर किए हुए हैं जहाँ पे आपकी पोस्टिंग हो सकती है। आगे यहाँ पे डिस्कस करते हैं अगर सिलेक्शन डायरेक्ट है तो पूरी प्रोसेस किस तरीके से रहेगी। देखो यार, इन्होंने मोड ऑफ सिलेक्शन में कहा है कि प्रोविजनल सिलेक्शन आपके एकेडमिक्स पे होगा, बाकी दूसरा शॉर्टलिस्टेड Candidates होंगे उनको इंटरव्यू या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। अब इंटरव्यू तो आप सोच रहे होंगे डायरेक्ट सिलेक्शन कैसे है, तो इन्होंने स्लैश दिया हुआ है, मतलब कि और है, इंटरव्यू नहीं होगा, और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, दोनों में से कोई एक चीज होगी। अब इंटरव्यू होगा तो उस केस में तो यार डायरेक्ट सिलेक्शन ये नहीं हुआ, लेकिन आपको ये बता दूं इसका जो प्रोसेस होता है बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाते, क्योंकि यार इनके पास भी काफ़ी काम रहता है। तो यार जनरली अप्रेंटिसशिप में जो है सिलेक्शन डायरेक्ट ही हो जाता है, तो आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर इंटरव्यू लेंगे भी तो बेसिक पर्सनल इंटरव्यू टाइप का होगा, जिसमें आपको जो है बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं पूछे जाएंगे। तो काफ़ी अच्छा है, ऐसे कोई टेंशन मत लो। अगर एलिजिबल हो अप्लाई कर दो। अब यहाँ पे अप्लाई करने की कोई फीस नहीं है, लेकिन MHRD नेट्स पोर्टल पे रजिस्टर करना जरूरी है। वहां पे भी कोई फीस नहीं है, वहां पे रजिस्ट्रेशन करना है जो आपको एटलीस्ट 3-4 दिन पहले करना होगा, अपनी प्रोफाइल अप्रूव करवानी होगी। ये वन टाइम प्रोसेस है, अगर आपने कर दिया है पहले से रजिस्टर, डायरेक्टली अप्लाई कर दो। हाँ, अप्रेंटिसशिप का एक रूल होता है, अगर आप लास्ट 3 ईयर्स में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया हो, जो भी बी बीटेक डिप्लोमा है, तभी आप अप्लाई कर सकते हो। तो इन्होंने अगर कहीं पे मेंशन किया होगा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं किया होगा तो ये रूल एप्लीकेबल होगा, क्योंकि आप MHRD नेट्स के थ्रू अप्लाई कर रहे हो। और हाँ, इन्होंने जो है स्क्रीनशॉट के साथ सारी चीजें मेंशन की हुई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अप्लाई करने की पूरी प्रोसेस नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। ये एप्लीकेशन कल ही शुरू हुआ है, मतलब कि सेवेंथ ऑफ नवंबर को ही शुरू हुआ है, मेरे वीडियो बनाने के एक दिन पहले। तो अभी आपके पास एम्पल टाइम अप्लाई करने के लिए। और हाँ, MHRD नेट्स पोर्टल के रिगार्डिंग कोई डाउट है, कैसे प्रोफाइल अप्रूव करवाना है, सब कुछ मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, वीडियो अटैच कर दूंगा यहाँ पे, चेक कर लेना। दोनों में से कहीं जगह पे कॉर्नर पे आपको लिंक मिल जाएगी। और मैकेनिकल की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, साथ ही साथ AAI की भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, चेक कर लेना। वहां पे पूरा नोटिफिकेशन, सारी डिटेल्स, सब कुछ हमने वहां पे प्लेस किया हुआ है ताकि आपको कोई इश्यू ना आए। और हाँ, अगर ऐसी वीडियोस डेली चाहिए, कोई अपडेट मिस नहीं करना चाहते हो तो सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको जो है नोटिफिकेशन टाइम पे मिले। टेलीग्राम चैनल भी है हमारा, वहां पे ज्वाइन कर सकते हो अगर आप यहाँ पे जो है सारी अपडेट्स और इसके एक्स्ट्रा अपडेट्स भी देखना चाहते हो। सो उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। दैट्स इट फॉर टुडे। उम्मीद करता हूँ सब कुछ क्लियर होगा, समझ में आया होगा। अप्लाई कर रहे हो कमेंट करके जरूर से बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट जॉब अपडेट में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।